एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के वीडियो में हम लोग DeontologyDeontology और कॉन्सिक्वेंशियलिज्म के बीच के डिफरेंस को समझने वाले हैं। इससे पहले के वीडियो में मैंने आपको एपिस्टेमोलॉजी और ऑन्टोलॉजी के बीच के डिफरेंस को बताया था। ये दोनों इथिकल थ्योरीज हैं। ये दोनों हमें बताने की कोशिश करती हैं कि इंसान को क्या एक्शन लेना चाहिए या इंसान को किसी भी चीज़ को प्राप्त करने के लिए, किसी भी रिजल्ट तक पहुँचने के लिए, किसी भी आउटकम के लिए क्या आपका मीन्स लेना चाहिए। वो मीन्स सही मीन्स लेना चाहिए कि गलत मीन्स लेना चाहिए। चलिए एग्जाम्पल के जो है आपके मदद से समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले DeontologyDeontology की बात करते हैं। तो DeontologyDeontology कहता है कि हमें हमेशा यूनिवर्सल मॉरल प्रिंसिपल को फॉलो करना है, हमेशा हमें अपने मॉरल ड्यूटी को फॉलो करना है, चाहे उसके चलते कुछ भी हो जाए, लेकिन इन मॉरल प्रिंसिपल से आप डिविएट नहीं हो सकते। अगर सच बोलना एक यूनिवर्सल मॉरल प्रिंसिपल है, जो कि है ही, ऐसा DeontologyDeontology मानता है कि सच बोलना, राइट, आ, ये एक आपका यूनिवर्सल मॉरल प्रिंसिपल है, ये एक मॉरल ड्यूटी होता है, आपका धर्म होता है। तो चाहे उससे किसी का नुकसान ही क्यों ना हो जाए, चाहे किसी की उसके कारण जान ही क्यों ना चली जाए, लेकिन आपको सच ही बोलना है। इसका एक क्लासिकल एग्जाम्पल हमेशा बोला जाता है कि मान लीजिए कि एक व्यक्ति आपके घर में आके छुप गया दौड़कर, क्योंकि उसको कुछ लोग मारने के लिए ढूंढ रहे हैं। अब जो लोग मारने के लिए उसको ढूंढ रहे हैं वो आपको नहीं मारेंगे, ये पक्की बात है। और वो जानते भी नहीं कि कोई व्यक्ति आप ही के घर में आके घुसा है, पर आपको पता है। और आपको ये भी पता है कि अगर आप बता देंगे कि वो व्यक्ति आपके घर में छुपा है, राइट, अगर आप सच बोल देंगे तो उसकी जान भी जाएगी। तो इस टाइम पे आप क्या करेंगे? तो इस टाइम पे DeontologyDeontology कहता है कि नहीं, आप सच ही बोलो, क्योंकि सच बोलना तो आपका धर्म है, आपकी मॉरल ड्यूटी है, आपको यूनिवर्सल मॉरल प्रिंसिपल को फॉलो करना ही पड़ेगा। भले ही आपके सच बोलने से उसकी जान क्यों ना चली जाए, आपको सच बोलना ही बोलना है। वहीं दूसरी तरफ कॉन्सिक्वेंशियलिज्म यहाँ आएगा और कन-, और कॉन्सिक्वेंशियलिज्म कहेगा कि नहीं, यहाँ पे अगर आप सच बोलोगे तो सच बोलने से नुकसान होगा। तो जहाँ पे सच बोलने से आपको बेनिफिट ना हो या किसी को नुकसान हो, तो वहाँ पे अगर आप झूठ भी बोलोगे, अगर आप यूनिवर्सल मॉरल प्रिंसिपल को, मॉरल ड्यूटी को फॉलो नहीं भी करोगे तो भी कोई बात नहीं, वो जायज चीज है। आप अगर झूठ भी बोलते हो तो जायज है। अगर आपको एक लाख रुपए का फायदा पहुँच रहा है दो लाइन झूठ बोलने से, तो आप दो लाइन झूठ बोलो, वो जायज है अकॉर्डिंग टू कॉन्सिक्वेंशियलिज्म। और जो आपके यूटिलिटेरियंस थिंकर्स होते हैं वह कॉन्सिक्वेंशियलिज्म की ही बात करते हैं, जैसे जेरेमी बेंथम हो गए, जे एस मिल हो गए। जेरेमी बेंथम क्या कहता है कि end will justify the means, आपके मीन्स को एंड जस्टिफाई करेगा। परिणाम क्या हुआ किसी कार्य का, राइट। अगर मान लीजिए मैंने खूब सच बोला और उससे अगर मुझे नुकसान हो गया, तो ऐसा सच बोलना किस काम का। अगर मैंने झूठ बोला, अगर मैंने किसी को पीट भी दिया लेकिन उससे मुझे फायदा पहुँच गया, अगर मुझे प्लेजर मिला, तो बेंथम कहेगा नहीं, तब तुमने अच्छा काम किया है, बस तुम सुखी हो ना, झूठ बोल के भी सुखी हो ना।
तुम किसी को पीट के भी सुखी हो ना, तुम ठीक हो ना, तुमको बेनिफिट हो रहा है ना, तो तुम बोलो झूठ, तुम पीटो किसी और को, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो कॉन्सिक्वेंशियलिज्म जो है ये आपके जो है इथिकल प्रिंसिपल्स को फॉलो नहीं करता और मॉरल प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करता, मैं ऐसा कह सकता हूँ, क्योंकि दोनों इथिकल थ्योरीज हैं, राइट। इथिकल थ्योरी का क्या मतलब होता है? इथिकल थ्योरी हमें ये समझने में मदद करता है, राइट, कि अगर हमें कोई डिसीजन लेना है तो उस समय हम क्या एथिक्स को फॉलो करेंगे, क्या मोरालिटी को फॉलो करेंगे, क्या सच ही हमेशा बोलेंगे कि झूठ भी कभी-कभी बोल सकते हैं, ये तमाम चीजें हैं। आई होप आपको मालूम लग गया होगा, राइट। तो यही ये दोनों के बीच में आपको अंतर है। DeontologyDeontology को फॉलो करने वाले थिंकर्स थे इमानुअल कांत, और DeontologyDeontology से रिलेटेड महात्मा गांधी भी थे। महात्मा गांधी ने हमेशा बोला कि end and means both should be justified. अगर कोई आप अच्छा काम कर रहे हैं तो उसके लिए आपको राह भी अच्छा ही चुनना पड़ेगा। आप बुरा राह से, अगर आप बुरा मार्ग लेकर अच्छा काम करते हैं तो वो अच्छा काम किसी जो है काम का नहीं, ऐसा गांधी जी का मानना है या इमानुअल कांत का मानना है। आजकल के लोग तो कॉन्सिक्वेंशियलिस्ट ही होते हैं, कॉन्सिक्वेंशियलिज्म में ज़्यादा वो लोग बिलीव करते हैं कि अगर झूठ बोलने से, अगर किसी को पीटने से भी, अगर मॉरल प्रिंसिपल ना भी फॉलो करने से अगर किसी का फायदा हो जाए या मेरा फायदा हो जाए, किसी का क्या अपना फायदा हो जाए, तो वो चलेगा। So people around us is actually consequentialist, right? They are utilitarians. तो यही कुल मिला के लिखा हुआ है। अगर आप देखेंगे DeontologyDeontology के बारे में, तो DeontologyDeontology हमेशा कहता है कि हमें रूल्स और ड्यूटी को फॉलो करना चाहिए, हमें हमेशा मोरालिटी को फॉलो करना चाहिए। इमानुअल कांत इससे जो है रिलेटेड है, जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया। कॉन्सिक्वेंशियलिज्म कहता है कि आपका कोई भी एक्शन को जज करना है तो वो आपका मोरालिटी के बेसिस पर हम जज नहीं करेंगे, वो हम उसके आउटकम के बेसिस पर जज करेंगे। अगर मैंने खूब मॉरल होके सच बोला और उस सच बोलने से अगर मुझे नुकसान हो गया तो वो सच बोलना कोई काम का नहीं। अगर मैं झूठ बोला उससे मुझे फायदा हो गया तो उसका कॉन्सिक्वेंस क्या हुआ झूठ बोलने का, मुझे फायदा हो गया, मुझे लाभ हुआ, तो वो झूठ बोलना भी चलेगा। और इससे रिलेटेड आपके यूटिलिटेरियन थिंकर्स हैं, ओके, जैसे बेंथम है, जो जेएस मिल है, राइट। तो ये कुल मिला के बात है, ओके। तो ये यूटिलिटेरियन थिंकर्स हैं। आई होप आपको समझ में आ गया। यही आपका कॉन्सिक्वेंशियलिज्म का मतलब होता है और आपका DeontologyDeontology का मतलब होता है। अगर आप एपिस्टेमोलॉजी और ऑन्टोलॉजी के बीच के डिफरेंस को समझना चाहते हैं तो आप उसको लिख सकते हैं, बाय PADHO TO AISE आपको वो वीडियो मिल जाएगा। Because these terms are discussed a lot in Delhi University and JNU when you enroll for masters in political science or any other, you know, maybe other subjects also. I don't know about other subjects because, you know, a master's from that particular subject, that's why, right? So this is what I would like to tell you. So I hope आपको क्लियर हो गया होगा, इस तरह से आपको काम करना है, राइट? बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबका दिन शुभ हो और मिलते हैं अगले लेक्चर में। अगर आप नेट की तैयारी करना चाहते हैं, सीयूईटी पीजी की तैयारी करना चाहते हैं, तो PADHO TO AISE is the best place for that. बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।